हेलो नमस्कार दोस्तों, नाम है मेरा बॉबी और यूट्यूब पे जानकारी देनी मेरी हॉबी। आज मैं आपके सामने लेके आया हूँ, ये है टाटा की टैगोर। ये आपके सामने base variant खड़ा है। तो base variant में हमें क्या क्या देखने को मिल जाता है और क्या प्राइस है, आज मैं आपको इस गाड़ी का पूरा का पूरा रिव्यू करने वाला हूँ। टाटा टियागो से ये बड़ी है, हाँ आपने सही सुना, टाटा की टैगोर है और टियागो थोड़ी सी छोटी आती है लेकिन ये थोड़ी बड़ी है और इसमें हमें काफ़ी अच्छा बूट स्पेस देखने को मिल जाता है। और इसमें हमें चार्जिंग वाला भी वेरिएंट देखने को मिल जाता है, ईवी और सीएनजी वाला भी मिल जाता है और पेट्रोल वाला भी मिल जाता है। तीनों वेरिएंट अवेलेबल है। और पीछे यहाँ पर टाटा का लोगो, यहाँ पर टाटा टैगोर की ब्रांडिंग की गई है, देख सकते हो आप लोग। और पाँच लोग की जगह आसानी से है गाड़ी में। हम आगे वीडियो में प्राइस की भी बात करेंगे और क्या क्या फीचर देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इसकी लेंथ और विड्थ की। बहुत अच्छी लेंथ है और बहुत अच्छी विड्थ है। base variant है, इस करके हमें इसमें व्हील कैप देखने को मिल जाते हैं और स्टीयरिंग पे हमें कंट्रोल्स देखने को नहीं मिलते हैं, लेकिन प्राइस काफ़ी कम है गाड़ी की, बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है। अगर आप लोग सेफ्टी के पर्पज़ से गाड़ी प्रेफर करना चाहते हो तो टाटा की गाड़ियाँ प्रेफर कर सकते हो, बिना किसी प्रॉब्लम के बहुत अच्छी सेफ्टी मिल जाती है। बूट स्पेस भी मैं आपको खोल के दिखाऊंगा, जो कि 419 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है। और यहाँ पे हमें ब्लैक कलर की फिनिशिंग देखने को मिल जाती है और डोर लॉक अनलॉक का बटन मिल जाता है। और इसके हमें मिरर अपने हाथ से ही सेट करने पड़ते हैं, क्योंकि base variant में हमें ऑटोमेटिक एडजस्टेबल वाला ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। क्लिच, रेस और ब्रेक तीनों चीज़ देखने को मिल जाती है गाड़ी में हमें। और इसमें हमें चाबी से स्टार्ट करनी पड़ती है। और जो इसका देख सकते हो यहाँ पे बीच में टाटा का लोगो है, एयर बैग देखने को मिल जाते हैं सेफ्टी के पर्पज़ से। बेस हो या फिर मिड रेंज हो या फिर टॉप मोस्ट वेरिएंट हो, हमें सब में एयर बैग देखने को मिल जाते हैं। स्पीडोमीटर फुल्ली डिजिटल फॉर्म में देखने को मिल जाता है हमें टाटा की टैगोर का। अब हम बात करेंगे इसके म्यूजिक इंफोटेनमेंट की। तो म्यूजिक इंफोटेनमेंट गाड़ी में हमें हरमन का देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा है। और टाटा की बड़ी बड़ी गाड़ियों में हमें जे बी एल का और भी अलग अलग म्यूजिक सिस्टम देखने को मिल जाते हैं। और इसमें हमें सेमी टच है, आधा टच है और आधा बटन से काम करता है। और यहाँ पे एसी वेंट मिल जाते हैं और ऊपर हमें अपने अपने भगवान की मूर्ति लगाने का ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ पे डैशबोर्ड की तरफ बात कर रहा हूँ मैं। और यहाँ पे मैं नाइट मोड देखने को मिल जाता है। base variant में भी टाटा में इतनी सारी चीज़ें ऑफर कर रहा है। और यहाँ पे हमें छोटा सा ग्लव बॉक्स है जिसमें काफ़ी सामान आ जाता है। एसी आप लोग कम ज़्यादा और अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। इसमें हमें ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल का देखने को नहीं मिलता है, वो इससे एक और नेक्स्ट जाओगे तो देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे 12 वोल्ट का चार्जर है, एक यूएसबी पोर्ट है। ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों वेरिएंट गाड़ी में अवेलेबल है। पांच गियर देखने को मिल जाते हैं और 1.2 सीसी पेट्रोल इंजन और सीएनजी भी मिल जाता है इसमें और चार्जिंग वाला भी मिल जाता है। और 84 बीएचपी जनरेट कर देता है पावर। ये बहुत अच्छी चीज़ लगी मुझे। आपको कैसी लगी हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। सीट आप हाथ से ही एडजस्ट कर सकते हो, क्योंकि base variant में थोड़ी थोड़ी चीज़ें हमें करती हैं, लेकिन प्राइस बहुत कम है। जिस हिसाब से गाड़ी का प्राइस है उस हिसाब से काफ़ी अच्छे फीचर हैं। और भाई आपको लगभग मैं बताऊं, इसकी प्राइस बता देता हूँ सबसे पहले तो लगभग छः लाख से लेके आठ साढ़े आठ लाख तक अलग अलग प्राइस चली जाती है और थोड़ा बहुत पाँच छः हज़ार का डिफरेंस भी पड़ जाता है जगह जगह के हिसाब से। और बात करें हम इसमें पीछे भी हमें लॉक अनलॉक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे हमें एक लीटर की पानी की बोतल रखने की जगह देखने को मिल जाती है। और पीछे वाला भी इसमें हमें जो है पावर विंडो है, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। base variant में हमें ऑल पावर विंडो मिल जाती हैं और म्यूजिक सिस्टम भी देखने को मिल जाता है। और लेग रूम बहुत बढ़िया है, लेग रूम इस गाड़ी का बहुत अच्छा देखने को मिल जाता है। मैं आपको एक बार दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे ये है पीछे वाली लाइटें, ये जो कि आगे और पीछे दोनों जगह काम करती है ये लाइट, देख सकते हो आप लोग। और और भी अच्छे अच्छे फीचर हैं और बाकी लग नहीं रहा है गाड़ी में बैठ के कि ये base variant है, क्योंकि इसमें हमें हर चीज़ अवेलेबल दे दी गई है। यहाँ पे छोटे-छोटे स्पीकर हैं जिनसे साउंड की क्वालिटी बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हो जाती है। इसमें हमें एक्स सी, एक्स एम और एक्स जेड और, और भी कई सारे वेरिएंट मिल जाते हैं देखने को। और आपको कौन सी पसंद है, टाटा की टियागो पसंद है या फिर टैगोर, हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और सेडान सेगमेंट में प्राइस रेंज की बात करते हैं तो बहुत अच्छी गाड़ी है, क्योंकि पाँच लोग की जगह है, प्लस पीछे सीएनजी भी लग सकती है, प्लस बूट स्पेस भी बहुत बड़ा है, 419 लीटर का बूट स्पेस देखने को मिल जाता है। देख सकते हो आप लोग, बहुत बड़ा बूट स्पेस है टाटा की टैगोर का। और हमें ग्राउंड क्लियरेंस गाड़ी में बहुत अच्छा मिल जाता है। यहाँ पे पीछे स्टेपनी की जगह मिल जाती है और रिंच पाना और जैक वगैरह सब कुछ गाड़ी में रखा हुआ है। और हम इसको एक बार बूट स्पेस को बंद करेंगे, फिर मैं आपको गाड़ी के आगे की तरफ लेके चलूँगा। डैशबोर्ड में देख सकते हो ये है फ्रंट, बहुत अच्छी है, वैल्यू फॉर मनी है और स्पेस बहुत अच्छा है। आप लोग base variant ना समझें, लेकिन स्पेस बहुत अच्छा है। एयर बैग देखने को मिल जाते हैं और यहाँ हमें ग्लास अपने हाथ से ही एडजस्ट करना पड़ेगा, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, आप ये सिंगल बार एडजस्ट कर सकते हो। देखो छोटी-छोटी चीज़ें तो हमें मेंटेन करनी पड़ेंगी, लेकिन बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, स्पेस अच्छी है और पैसे कम है। तीन चार चीज़ें बहुत अच्छी देखने को मिल जाती हैं। इस करके मैं आपसे कहूँगा कि आप लोग टाटा की टैगोर भी प्रेफर कर सकते हो बिना किसी प्रॉब्लम के। टाटा की सर्विस बहुत अच्छी है, जहाँ तक है हमने भी काफ़ी गाड़ियाँ टाटा की चला रखी हैं, सर्विस हमें बहुत अच्छी लगती है। और आपको पता ही है ये एक इंडियन ब्रांड है, तो इस करके बहुत अच्छी चीज़ है। और गाड़ी आपको कैसी लगी टाटा की टैगोर, हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। जैसे ही मैं वीडियो डालूं वीडियो आप तक पहुंच जाए और आप उसी टाइम उसको देख लो। तो ये कुछ फ़ोटोज़ हैं टाटा टैगोर, ये ब्लू कलर खड़ा है base variant में और कई सारे कलर देखने को मिल जाते हैं। तो जिन भाई ने भी वीडियो मांगी थी उनके लिए वीडियो आ चुकी है। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब जरूर करना। और भाई पूछ रहे थे टैगोर लें या फिर टियागो लें, तो भाई दोनों ही गाड़ी सीएनजी में अवेलेबल हैं। आपको कौन सी पसंद लगती है, जगह कम चाहिए या फिर ज़्यादा चाहिए और स्पेस कैसी चाहिए आपको? टियागो में थोड़ी सी कम स्पेस है, टैगोर में थोड़ी सी ज़्यादा स्पेस है, तो बस थोड़ा सा ही फ़र्क है, बाकी दोनों गाड़ियाँ ही बहुत अच्छी हैं। Thank you for watching. Next video में जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, टेक केयर।